हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Instagram Ko Facebook Se Disconnect Kaise Kare. हाँ फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना है क्योंकि इंस्टाग्राम का सारा सेटिंग यहाँ पर चेंज हो चुका है। आप यहाँ पर ये इंटरफेस देख सकते हो, यहाँ पर टोटली जितने भी सेटिंग्स है वो सब चेंज हो चुके हैं। इसलिए आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना है ताकि मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इंस्टाग्राम को और Facebook को डिस्कनेक्ट कर सकते हो। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबसे पहले इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, साथ साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ये जो थ्री लाइन दिख रही है, ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिल जाएगा, ये सेटिंग एंड प्राइवेसी वाला। यहाँ पर पहले आपको सिर्फ सेटिंग का ऑप्शन मिलता था, लेकिन अभी आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पहले पूरा सेटिंग चेंज था, यहाँ यहीं पर आपको एक अकाउंट का ऑप्शन मिलता था और वहाँ से आपका इंस्टाग्राम और Facebook डिस्कनेक्ट हो जाता था, लेकिन ये अभी टोटली चेंज हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अकाउंट सेंटर वाला। तो ये जो अकाउंट सेंटर वाला ये जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। अब फ्रेंड्स जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर अकाउंट सेंटर वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप प्रोफाइल में जाओगे तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल्स दिखाई देगी, यानी कि यहाँ पर मेरी तीन प्रोफाइल दिखाई दे रही है, Facebook, इंस्टाग्राम और मेरा दूसरा इंस्टाग्राम का अकाउंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अभी मैं Facebook पर यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर कहीं पर भी मुझे रिमूव का ऑप्शन नहीं मिलता है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्या करना है, एक ऑप्शन मिल जाएगा अकाउंट्स का। ये जो अकाउंट्स वाला ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम लोग अकाउंट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब फ्रेंड्स जैसे आप अकाउंट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा ऐड और remove accounts from this account centre, removing an account will also remove any profile manage by the account, यानी कि आपका इजीली यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपका Facebook का ये जो यूज़र नेम दिख रहा है उसके सामने यहाँ पर एक आपको रिमूव का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आपको रिमूव वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर रिमूव अकाउंट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है दोबारा। अब आपको यहाँ पर पूछा जाएगा कि आप कंफर्म इसको रिमूव करना चाहोगे, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर your Facebook account will be remove from your account centre, तो यहाँ पर आपको रिमूव पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर आपका इंस्टाग्राम और Facebook डिस्कनेक्ट हो चुका है, रिमूव हो चुका है। तो यहाँ पर अभी आपको सिर्फ दो ही प्रोफाइल दिखाई देगी, इंस्टाग्राम और Facebook. यानी कि फ्रेंड्स इस तरीके से आप इंस्टाग्राम को और Facebook को डिस्कनेक्ट कर सकते हो। आपको जब भी डिस्कनेक्ट करना चाहते हो आप इंस्टाग्राम को और Facebook को डिस्कनेक्ट कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता देता हूँ कि जब आप इंस्टाग्राम को और Facebook को डिस्कनेक्ट करते हो तो यहाँ पर आपको दोबारा अगर अकाउंट को ऐड करना है, यानी कि आपको वापस से इंस्टाग्राम और Facebook को कनेक्ट करना है, तो यहाँ पर आपको एक ऐड अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो ऐड अकाउंट में जाने के बाद आपको ऐड Facebook अकाउंट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो आपके ये दोनों अकाउंट Facebook के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप फ्रेंड्स इंस्टाग्राम पर किसी भी अकाउंट को डिस्कनेक्ट कर सकते हो Facebook के और वापस से कनेक्ट भी कर सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलता हमारा नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।